हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में यार एक और कमाल की ट्रिक बताने वाला हूं, ठीक है। देखो जब इस टाइप का क्वेश्चन आता है यार कि एक ट्रायंगल है उसके साइड्स का मिड पॉइंट दे रखा है और हमें वर्टिसेस के कोऑर्डिनेट फाइंड करने होते हैं, तो ये काफी लेंथी क्वेश्चन है यार। जिस बच्चे ने ये वाला क्वेश्चन बना रखा है उसको पता होगा कि यार कितना ज्यादा टाइम लगता है इस क्वेश्चन में, ठीक है। और इसी का उल्टा अगर वर्टेक्स का कोऑर्डिनेट दे रखा है, मिड पॉइंट फाइंड करने बोलता है, तब तो यार बच्चों वाला क्वेश्चन ओरली बन जाता है इजी। लेकिन इसी का अगर उल्टा पूछ दिया जाए, अगर मिड पॉइंट का कोऑर्डिनेट दे रखा है और वर्टेक्स पूछ दिया जाए तो भी यार क्या करें, तब सिंपल सी ट्रिक यार, ये वाला वर्टेक्स निकालना है, इन दोनों को जोड़ो, ये वाला माइनस कर दो। ये वाला वर्टेक्स निकालना है, इन दोनों को जोड़ो, इसको माइनस कर दो। ये वाला वर्टेक्स चाहिए, इन दोनों को जोड़ो, इसको माइनस कर दो। नहीं समझ में आया? देखो वर्टेक्स पी का कोऑर्डिनेट हमें कैसे मिलेगा, शॉर्टकट पी को निकालना, उसके अगल बगल वाले को जोड़ो, अपोजिट को माइनस कर दो, अगल बगल वाले को जोड़ो। पी का वर्टेक्स, पी का कोऑर्डिनेट हमें कैसे मिलेगा, a plus C minus B कर दो। अब a plus सी बोलने का मतलब क्या हुआ, a plus सी इन दोनों को जोड़ोगे तो x वाला x में जुड़ेगा और y वाला y में जुड़ेगा, ठीक है। तो x1 plus x three, x one plus x three और इसको माइनस कर दो, माइनस एक्स टू, ठीक है, comma y one plus y three, y one plus y three minus y two. यही काम तुम्हें तीनों वर्टेक्स के लिए करना है। अगल बगल वाले को जोड़ दो, अपोजिट वाले को माइनस कर दो। Q का निकालना है तो Q क्या हो जाएगा, इन दोनों को जोड़ दो, x1 plus x two, x one plus x two और माइनस कर दो x3, comma y1 plus y two minus कर दो y3। Same काम r के लिए कर लो, x2 plus x three minus x one और y2 plus y three minus y one, हो गया खत्म, ठीक है। तो एग्जाम्पल कर लेते हैं यार, ठीक है। इसमें दे रखा है the mid point of the side of a triangle are this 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 this, तीन पॉइंट दे रखा है, इसको ऐसे प्लॉट कर दो, ठीक है। मिड पॉइंट दे रखा है, यहाँ लिख दिया तीन कॉमा चार, ठीक है, यहाँ लिख दिया आठ कॉमा नौ और यहाँ लिख दिया छः कॉमा सात, ठीक है। इसको नाम कर दो ए बी सी, हमें ये चाहिए, ठीक है, क्योंकि एमसीक्यू है, कोई दिखाना तो है नहीं, रफ वर्क जैसे रफ में सॉल्व करते हैं वैसे कर लो। ए का कोऑर्डिनेट चाहिए, कैसे मिलेगा, तीन प्लस छः माइनस आठ, तीन प्लस छः माइनस आठ कॉमा चार प्लस सात माइनस नौ, चार प्लस सात माइनस नौ, ये मिल गया ए का कोऑर्डिनेट, ठीक है। तो कितना जाएगा, छः तीन नौ, नौ में से नौ में से आठ जाएगा तो क्या क्या बचेगा, एक, सात और चार, ग्यारह में से नौ चला गया दो, ठीक है। इसके बाद बी का कोऑर्डिनेट हमें कैसे मिलेगा, इन दोनों को जोड़ो, सी इसको माइनस करो, तीन और आठ, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह माइनस छः और चार नौ चार तेरह, तेरह माइनस सात, तेरह माइनस सात क्या हो जाएगा छः, तो ग्यारह में से छः चला गया तो ऐसे ही ओरली हो जा रहा है पाँच कॉमा छः, ठीक है। और सी का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, आठ और छः चौदह, चौदह में से तीन चला गया ग्यारह, ठीक है, और नौ और सात सोलह, सोलह में से चार चला गया बारह, ठीक है। तो एक आ गया ग्यारह कॉमा बारह, एक आ गया पाँच कॉमा छः और एक आ गया एक कॉमा दो। तो चार ऑप्शन दे रखा है, मिला लो, कहाँ दिख रहा है तुम्हें, पाँच कॉमा छः, एक कॉमा दो और ग्यारह कॉमा बारह, तीनों हमें इसमें मैच कर गया, तो ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी में देखो यहाँ टू कॉमा वन दे रखा है, हमारा जो आया है वो वन कॉमा टू, तो ये रिजेक्ट हो गया, ठीक है। फिर इसमें बारह ग्यारह, हमारा जो आंसर आ रहा है वो ग्यारह बारह है, यहाँ बारह ग्यारह दिया हुआ है तो ये भी गलत हो गया, ठीक है। इसी तरीके से तो मिला लेना तो हो जाएगा। और सेम ये वाला एक तुम्हारे प्रैक्टिस के लिए, इस क्वेश्चन को तुम प्रैक्टिस कर लो। और ये वाला पैरेललोग्राम पे भी यही ट्रिक काम करेगी यार। पैरेललोग्राम का भी अगर तीन वर्टेक्स दे रखा लाइन से, वर्टेक्स ए दे रखा, बी दे रखा, सी दे रखा है और डी फाइंड करना है, तो ए और सी को जोड़ो, बी को माइनस कर दो, ए और सी को जोड़ो, बी को माइनस कर दो, ए और सी को जोड़ो, बी को माइनस कर दो। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर अच्छा लगा तो, अच्छा तो लगा ही होगा यार, अच्छा क्यों नहीं लगा होगा तो कमेंट करके बताना यार, न्यू स्टूडेंट हो कि तुम पहले से जानते हो इस चैनल को, ठीक है। चलो बाय बाय। और हाँ एक बात और, एक बात और, एक बात और, इस टाइप के यार जितनी भी मैं वीडियोस बता रहा हूँ ट्रिक वाली, अगर तुम्हें चैनल पे खोजने में प्रॉब्लम ना हो, सबका प्लेलिस्ट बना के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल दिया है, और जब डिस्क्रिप्शन में जाओगे चेक करने तो बगल में वहीं घंटी दबा लेना यार, ठीक है।